कभी कभी जब हम कोई files को या कोई गानों अगरा को कहीं से copy करके paste करते हैं तो उसमें एक error आती है वो बोलता है कि यह फाइल corrupted या फिर unreadable है जिस वज़े से यह नहीं हो पाएगा तो इस error को कैसे solve करें यह मैं आपको आज की वीडियों बताऊँगा नमस्कार दोस्तों सहरेसी टेक्नलोजीज में आपका स्वागत है और मैं है फिलिप लुगार तो जैसे देखिए यहां पर मेरा फॉर्टनाइट है मैं राइट क्लिक करता हूं इसको और पेश्ट करने की कोशिश करता हूं तो देखिए यहां पर एक एरर आ रही है दा फाइल और डिरेक्टली इस गरप्टेड एंड अन रीडबल तो यह मेरी हाट डिस्क है जिसमें प्रॉब्लम आ रही है तो मैं इस हाट डिस्को जिसका नाम है इट्चरटन आप देख सकते हैं आप जिसके अंदर यहां फाइल इस पर राइट क्लिक रहूँगा राइट क्लिक कनने के बाद मैं इस इस पर प्रॉपप्र आप दीज का ओप्शन है फिर में हाट पर टॉल्स पर चाओँगा और फिर मैं यहाँ पर check पर click करूंगा, इसमें लिखा है this option will check the drive for file system errors, मैं check करता हूं इसको, और फिर मैं आपर scan drive पर click करते हैं, तो यह scan हो गया, इसके बाद यहाँ पर लिखा रहा है, repair this drive, windows found some errors on this drive that need to be repaired, इसको में close कर देंगे, और यहाँ पर repair drive का फिर आपके बास option आजा the drive is ready to use, इसे हम cut कर देते हैं, और अब देखते हैं कि होता है कि नहीं होता, तो मैं आप right click करता हूं और paste click करता हूं, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारी twist शुरू हो गई है, और work me कर रही है, तो friends कैसा लगा हमारा video, please comment box में जरूर बताएं, और subscribe करना बिलकुल ना भूले वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, see you next video, bye bye